लास्ट क्लास तक आपको सारी चीजें समझ में आई है, जैसा कि आपने कमेंट सेक्शन में भी मुझे बताया। साथ ही साथ आज हम ज्वालामुखी शुरू करेंगे, लेकिन ज्वालामुखी शुरू करने से पहले जैसा कि आप सबको अब विदित हो चुका है कि हम लोग क्लास कैसे शुरू करते हैं। क्लास हम लोग एक या दो क्लास पहले जाके और वहां से अपना रिवीजन शुरू करते हैं, ताकि जो पहले अगर आपका कोई भी डाउट रह गया है तो आपका क्लियर होता चले। तो हमने पढ़ा था सबसे पहले भूकंप की हमने बात करी थी, भूकंप या जिसको अर्थक्वेक भी कहा जाता है। हमने सबसे पहले उसकी परिभाषा देखने की कोशिश करी थी। आप देखेंगे कि भूकंप दो शब्दों से मिलकर बना है, भू और कंप। तो भू जो शब्द है इसका मतलब आपको पता है, भू का आ, मतलब क्या होता है, पृथ्वी होता है, और कंप का मतलब होता है कंपन। तो अगर पृथ्वी में कंपन हो रहा है, पृथ्वी में तरंगों के माध्यम से ऊर्जा का उत्सर्जन हो रहा है, तो इसी चीज को आप क्या कहेंगे, भूकंप कहेंगे। जैसा कि आप इस चित्र में भी देख पा रहे होंगे कि ये एक बिंदु है जहां से बहुत सारी तरंगे आपको बाहर जाती हुई देखने को मिल रही हैं। तो ये वो बिंदु है जहां पे क्या हुआ है, ऊर्जा का उत्सर्जन हो रहा है, ऊर्जा विमुक्त हुई है। और जहां पे जिस पॉइंट पे, जिस बिंदु पे ऊर्जा विमुक्त होती है, उस बिंदु को आप किस नाम से जानते हैं, उस बिंदु को आप जानते हैं उद्गम केंद्र के नाम से। किस नाम से जानते हैं, उस बिंदु को आप उद्गम केंद्र के नाम से जानते हैं। और ये तरंगे जब सबसे पहले धरती पे पहुंचती हैं, जिस पॉइंट पे सबसे पहले पहुंचेंगे उसको आप अधिकेंद्र के नाम से जानते हैं। ये भी पता है कि जो उद्गम केंद्र है और जो अधिकेंद्र है वो एक दूसरे से एक दूसरे के साथ कितने डिग्री का कोण बनाएंगे, नब्बे डिग्री का कोण बनाएंगे। साथ ही साथ हमने आखिरी क्लास में ये भी बात करी थी कि इस लाइन को आप क्या लाइन, क्या नाम दोगे, फॉल्ट लाइन इसको कहते हैं। और फॉल्ट लाइन पे ही वो बिंदु होता है, फॉल्ट जो रेखा है इसी पे वो बिंदु होता है जहां से ऊर्जा का क्या होता है, विमुक्त होती है, ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। इसको अंग्रेजी में हाइपोसेंटर और फोकस भी कहा जाता है, जबकि अधिकेंद्र को अंग्रेजी में कहा जाता है एपी सेंटर। हमने ये भी देखा था कि जो एपी सेंटर है वो कितने डिग्री का कोण बनाएगा, नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा। किसके साथ नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा, फोकस के साथ नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा। साथ ही साथ हमने आगे चलते हुए ये देखा कि पृथ्वी का जो भूकंप का जो उद्गम केंद्र है उसके आधार पे भूकंप को हम कितने भागों में विभाजित कर सकते हैं। भूकंप को हम लोग तीन भाग में विभाजित कर सकते हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। पहले को हमने उथले, छिछले या क्रिस्टल भूकंप के नाम से भी जाना था, दूसरे को हमने मध्यवर्ती भूकंप के नाम से जाना और तीसरे को हमने गहरे भूकंपों के नाम से जाना था। उथले भूकंप में हमने पढ़ा था ऐसे भूकंप जिनकी गहराई, जिनका उद्गम केंद्र आपको कहां से कहां देखने को मिले, जीरो से सत्तर किलोमीटर तक आपको देखने को मिले। वहीं मध्यवर्ती भूकंप को उसका उद्गम केंद्र आपको तीन सौ किलोमीटर तक देखने को मिल सकता है। और 300 से 700 किलोमीटर तक अगर उद्गम केंद्र देखने को मिल रहा है तो इसको आप अधिक गहराई या गहरे भूकंप कहेंगे। इसको हमने शैलो अर्थक्वेक बोला था, हाँ, मध्यवर्ती को हमने इंटरमीडिएट अर्थक्वेक बोला था, और 300 से 700 जिसको हमने गहरे भूकंप या डीप अर्थक्वेक भी बोला था। इसके बाद हम आगे चले थे और आगे हमने बात करी थी कि भूकंपों को कैसे मापा जाए। तो भूकंपों को दो तरीके से मापा जा सकता है, एक तो उनके मैग्नीट्यूड या परिणाम उसको मापें, दूसरी उसकी तीव्रता को अगर मापना हो। तो हमने जब ये देखा था कि जब अगर हमको मैग्नीट्यूड मापन करना है तो मैग्नीट्यूड के लिए हम कौन सा स्केल यूज करेंगे। मैग्नीट्यूड या परिणाम के लिए हम लोग जिस स्केल का यूज करते हैं उसको किस नाम से जाना जाता है, उसको नाम से जाना जाता है रिक्टर स्केल के नाम से। किसके नाम से? रिक्टर स्केल के नाम से उसको जाना जाता है। वहीं पे अगर मैं बात करूं कि अगर आपको तीव्रता का मापन करना है तो आप मरकली स्केल से का प्रयोग करेंगे। मरकली स्केल, इसे कोई मॉडिफाइड या संशोधित मरकली स्केल भी कहा जाता है। <clears throat> यहाँ पे रोमन संख्या में अंक लिखे होते हैं, यहाँ पे यहाँ इंग्लिश, इंग्लिश वर्णमाला में जो अक्षर लिखे जाते हैं वन टू थ्री फोर इस प्रकार से एक से कहाँ तक मिलेंगे, दस तक आपको यहाँ देखने को मिलेंगे और एक से बारह वहां देखने को मिलेगा। किस स्केल में आप लॉग का प्रयोग करते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। परिणाम या मैं कहूँ मैग्नीट्यूड अगर मापना है तो मैग्नीट्यूड में आप क्या मापते हैं हम लोग, ऊर्जा, कितनी ऊर्जा निकली है, ऊर्जा के आधार पर हम भूकंपों को मापा जाता है। और वहीं पे अगर आपको तीव्रता मापनी है तो तीव्रता का मतलब क्या है कि कितनी हानि, हानि के संदर्भ में अगर आपको मापन करना है तो आपको उसकी तीव्रता का मापन करना पड़ेगा। ये दो टेबल भी देखी थी, टेबल में फिर से कह रहा हूँ, बहुत सारे आप कमेंट कर रहे थे, मैसेज कर रहे थे कि ये टेबल याद करने की आपको एज इट इज ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ संदर्भ के लिए बताया जाता है, सिर्फ रेफरेंस के लिए बताया जाता है। तो यहाँ पे बात हो रही है रिक्टर स्केल की और अगली जो टेबल है वहाँ बात हो रही थी मरकली स्केल की। यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। हमने देखा था ज्वालामुखी के कुछ कारण हो सकते हैं। ज्वालामुखी के कारणों में हमने देखा था कि ज्वालामुखी कारणों को हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। भूकंप के जो कारण हैं, भूकंप के कारण, इनको हम कितने भागों में विभाजित कर सकते हैं? दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। कौन कौन से? प्राकृतिक तथा मनुष्य जनित। प्राकृतिक और मनुष्य जनित।
प्राकृतिक कारण ऐसे कारण जो प्रकृति के द्वारा हो पा रहे हैं, और मनुष्य जनित में हमने देखा था ऐसे कारण जो मनुष्य के द्वारा किए जा रहे हैं। तो हमने जब प्राकृतिक कारणों की बात करी तो हमने पाया कि ज्वालामुखी क्रियाओं से भी क्या हो सकता है, भूकंप आ सकता है। हाँ, फॉल्टिंग से क्या हो सकता है, भूकंप आ सकता है। प्लेट विवर्तने के सिद्धांत के कारण भी क्या हो सकता है, भूकंप आ सकता है। कोई पिंड अगर आके गिर रहा है तो उससे भी क्या हो सकता है, भूकंप आ सकता है। जबकि मैं बात करूं मानव जनित, मानव जनित में हमने देखा था, आपको अगर याद है, जलाशयों से भी क्या हो सकता है, भूकंप आ सकता है। खनन अगर हम कर रहे हैं तो उससे भी क्या हो सकता है, भूकंप आ सकता है। परमाणु परीक्षण कर रहे हैं तो उससे भी क्या भूकंप आ सकते हैं। इसके अलावा कुछ अन्य कारण भी ऐसे हो सकते हैं जो मनुष्य द्वारा निर्मित किए गए, उनसे क्या आ सकते हैं, भूकंप आ सकते हैं। तो अगर प्लेटों का मूवमेंट हो रहा है, प्लेटों का संचलन हो रहा है, प्लेट संचलन क्या हो रहा है, प्लेट संचलन, तो प्लेट जो संचलन हो रहा है वो किस प्रकार का कारण है? तो हमें पता है कि प्लेटों का संचलन संवहन धाराएं द्वारा होता है और संवहन धाराएं कोई मनुष्य द्वारा निर्मित नहीं है। तो प्लेटों के संचलन से जो भूकंप आएंगे वो किस प्रकार के भूकंप हो सकते हैं, प्राकृतिक भूकंप हो सकते हैं या प्राकृतिक भूकंप होते हैं। इसमें हमने देखा था कि जो प्लेट सीमा है, आपको याद होगा, अभिसारी, अपसारी और समानांतर, वहां तीनों जगह हमको क्या देखने को मिलेंगे, भूकंप देखने को मिलेंगे। वहीं पे मैं आगे बात करूं तो आगे बात करने के बाद हमने देखा था कि अगर कोई पिंड, जिसमें हमने बात करी थी विशेषतः कोई उल्का पिंड अगर आके पृथ्वी पे टकराएगा तो उस पिंड से भी क्या हो जाएगा, भूकंप आ जाएगा। लेकिन क्या एक छोटा पिंड भूकंप ला सकता है? तो ये बहुत कॉमन सी सेंस है कि अगर पिंड का आकार बहुत छोटा है तो वो भूकंप नहीं पैदा कर पाएगा। तो पिंड का आकार या उल्का पिंड का आकार थोड़ा बड़ा होना चाहिए, तभी क्या हो पाएगा, भूकंप आ पाएगा। अच्छा, इसके बाद हमने बात करी थी ज्वालामुखी। तो जब ज्वालामुखी की क्रियाएं होती है, ज्वालामुखी की जब क्रिया होती है, मैग्मा विस्फोट के साथ जब बाहर आता है तो उस विस्फोट के कारण क्या आ जाते हैं, कई बार भूकंप आ जाते हैं। मानव जनित में हमने सबसे पहले पढ़ा था R I S, reservoir induced earthquake, जिसमें हमने देखा था कि जलाशय, जलाशयों में जब पानी भरा जाता है और पानी के साथ वहाँ पे अवसाद भी जमा होते हैं तो लगातार पृथ्वी की, की जो ऊपरी भूपर्पटी है उस पर लगातार क्या करते रहते हैं, दाब लगाते रहते हैं और उस दाब के कारण क्या आते हैं, भूकंप आते हैं। तो किसके द्वारा बनाए गए हैं ये रिजर्वायर या किसके द्वारा बनाए गए हैं जलाशय, मानव द्वारा बनाए गए हैं। इसके बाद हमने बात करी थी किसकी, खनन की। तो जब हम माइनिंग करते हैं, माइनिंग करते समय हम क्या करते हैं, पृथ्वी के नीचे भूपर्पटी या एक प्लेट के नीचे से हम क्या करते हैं, बहुत सारा खनन करके जो खनिज है वो बाहर निकाल लेते हैं। तो नीचे क्या होता है, खोखला हो जाता है वो। तो उस खोखले होने के कारण वो जो प्लेट है वो नीचे गिर जाएगी, जमीन जो है वो आपके नीचे धंस जाएगी। धंसने के कारण भी क्या हो सकते हैं, भूकंप आ सकते हैं।
इसके अलावा कुछ अन्य कारण भी हो सकते हैं क्या? तो हाँ, हमने देखा था जैसे ट्रेनें अगर आपके आसपास से गुजर रही हैं तो आपको कैसा लगेगा, भूकंप जैसा लग सकता है। तो कुछ अन्य कारण भी ऐसे हो सकते हैं जिससे क्या आ जाए, भूकंप आ जाए। आगे चलते हैं। <clears throat> देखिए एक बात और मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि अगर मुख्य परीक्षा में भूकंप को लेके कोई सवाल आपसे पूछा जाता है, मुख्य परीक्षा में अगर भूकंप को लेके कोई सवाल पूछा जाता है तो उसका जवाब आप कैसे देंगे? उसके जवाब में आपको जो हम इस लेक्चर में पढ़ रहे हैं ये सब तो आपकी कॉपी में होना ही चाहिए, साथ ही साथ जो हमने पृथ्वी की आंतरिक संरचना में पढ़ा था कि भूकंप जब आता है, जब ऊर्जा का उत्सर्जन होता है तो पी और एस प्रकार की तरंगें भी निकलती हैं जो कायिक तरंगें होती हैं, और कुछ धरातलीय बॉडी वेव्स भी होती हैं जिनको आर और एल के नाम से हमने जाना था। तो यहाँ पे आपको पी और एस तरंगों के बारे में भी बताना पड़ेगा। अगर आप पी और एस तरंगों को भूल गए यहाँ पे बताते बताते तो मानिए एग्जामिनर आपको अच्छे नंबर नहीं देगा। मैं यहाँ पे अच्छे इसलिए कह रहा हूँ कि, कि आप यहाँ पे अज्यूम ये नहीं कर सकते कि आपको पूरे में से पूरे नंबर मिलेंगे। UPSC की परीक्षा में, UPSC सीएससी की जो मुख्य परीक्षा होती है उसमें आप कभी भी इतने श्योर नहीं हो पाते कि आप ये कह पाओ कि मेरे को 10 में से 10 नंबर या 15 में से 15 नंबर मिल जाएंगे। क्यों ऐसा? आप देखेंगे जब हम लोग आगे आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे तब आप पाएंगे कि बहुत बार ऐसी छोटी-छोटी हम गलतियां कर देते हैं जिससे एग्जामिनर कतराने लगता है कि हमको पूरे में से पूरे नंबर दें। हालांकि हम उन गलतियों को सुधारने की कोशिश भी करेंगे, लेकिन जनरली जो सीएससी का इतिहास देखेंगे आप तो बहुत कम ऐसे सवाल होते हैं जिसमें आपको पूरे में से पूरे नंबर मिल जाएं। तो पूरे में से पूरे नहीं, लेकिन हम अच्छे नंबरों के लिए एस्पायर करते हैं, अच्छे नंबरों की कोशिश करते हैं। और अच्छे नंबर अगर आपको भूकंप से लेके कोई सवाल पूछा जाता है मुख्य परीक्षा में तो आपको भूकंप का क्या बताना पड़ेगा, पहले परिभाषा बताना पड़ेगा, साथ ही साथ भूकंप के प्रकार बताने पड़ेंगे, भूकंप क्यों आता है उसके कारण बताने पड़ेंगे, भूकंप आता है तब क्या-क्या होता है तो उसमें आपको पी और एस तरंगों के बारे में बताना पड़ेगा, कायिक तरंगे और धरातलीय तरंगों के बारे में बताना पड़ेगा। आज से पहले जितने भी उदाहरण हुए वो तो हम आपको बता सकते हैं, लेकिन आज के बाद जो भी उदाहरण होंगे उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको अखबार पढ़ना पड़ेगा, आपको न्यूज़ से रिलेटेड रहना पड़ेगा। तो इसीलिए हम जो चीज़ें आपको बताएंगे वो आज तक की चीज़ें हो सकती हैं, आज के बाद जो चीज़ें होंगी उसके लिए आपको खुद से कुछ मेहनत करनी पड़ेगी। तो टीचर का जो रोल है वो यहीं तक है कि मैं आपको बहुत अच्छे से कंसेप्ट बता दूं, आज से पहले जो भी चीज़ें हुई है वो हमारे कंसेप्ट से कैसे रिलेटेड हैं, वो या तो क्लासेस में या किसी और तरीके से मैं आप तक वो बातें अपनी पहुंचा दूं। लेकिन आज के बाद जो भी चीज़ें होंगी, बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं 2025 में अटैम्प्ट देंगे या 24 में अटैम्प्ट देंगे, तो वहाँ तक अगर मैं आज जैसे तुर्की के भूकंप की बात करूँ या सीरिया के भूकंप की बात करूँ या हाल ही में जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उत्तरी भारत में जो भूकंप आया उसकी बात करूँ, उससे क्या होगा, उससे 2023 23 में जो 23 में जो अटेम्प्ट दे रहे हैं उनके लिए तो फ़ायदेमंद वो चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन 2024 में अगर आप सेम चीज़ लिख के आते हैं तो उतना अच्छा नंबर आपको नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आप उस समय एक साल पुराना करंट अफेयर अपनी कॉपी में लिख रहे होंगे। तो यही होता है कि यहाँ पे जब हम लोग पढ़ा देते हैं उसके बाद आपका काम और ज़्यादा बढ़ जाता है। कैसे बढ़ जाता है कि आपको ये चीज़ें, ये कंसेप्ट तो अच्छे से समझनी है, साथ ही साथ इनको हर दिन या जब भी ऐसा कोई न्यूज़ आपको देखने को मिले जहाँ पे अर्थक्वेक की बात हो रही है, यहाँ पे जहाँ पे ज्वालामुखी की कोई बात हो रही है, या जहाँ पे कोई प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत की बात हो रही है, प्लेट विवर्तनी के सिद्धांत की, तो आपको अपने नोट्स में क्या करना है, रिवाइज नोट्स में आप उनको ऐड करते जाएंगे। तो जब आप नोट्स बनाएं तो आ, बात एक याद ये रखें कि आपकी कॉपी के, आपके पेज के दो साइड होते हैं, एक इस तरफ होगा जिसको मैं कह सकता हूँ ये फ्रंट फ्रंट साइड होगा, और दूसरी तरफ इस पेज का ही क्या होगा, बैक साइड होगा। तो एक फ्रंट साइड होता है पेज का और दूसरा बैक साइड होता है पेज का। तो आप कोशिश कीजिए करें कि सिर्फ आप जो नोट्स बनाएं अपनी कॉपी में वो फ्रंट साइड में बनाएं। या तो ये प्रैक्टिस आप कर सकते हैं कि सिर्फ फ्रंट साइड में आप क्या है क्लास के नोट्स बना सकते हैं, जो भी आप किसी किताब से पढ़ रहे हैं तो उसके नोट्स आप सिर्फ एक साइड में बनाएं, फ्रंट साइड में, बैक साइड उसकी खाली छोड़ दें। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ कि आप बहुत बार ऐसा होगा कि बहुत चीज़ें करंट के साथ आप जोड़ने शुरू कर दोगे, वो आज हो सकता है आप नहीं जोड़ पा रहे, लेकिन आज से दो महीने बाद, तीन महीने बाद जब कुछ विषय और आपको समझ में आने लग जाएंगे तब आप उनको बहुत आसानी से जो समसामयिकी के विषय हैं, जो करंट अफेयर्स हैं, उनके साथ जोड़ना शुरू कर देंगे। तो आप मानो आपने क्या पढ़ लिया, भूकंप पढ़ लिया, भूकंप के नोट्स आपने एक तरफ बना दिए और कुछ दिनों बाद आप देखेंगे कहीं प्रशांत महासागर में या मैं कहूँ अटलांटिक महासागर में या कहीं और कहीं पे भी अगर भूकंप आता है तो भूकंप आएगा तो उसमें बताया जाएगा कि उसका रिक्टर स्केल पे कितना मापन रहा, वहाँ ये बताया गया कि कौन-कौन सी प्लेट इसमें इन्वॉल्व रही, साथ ही साथ ये बताया जाएगा कि क्या उससे कोई ज्वालामुखी क्रिया हुई या नहीं हुई। ये सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें उसमें न्यूज़ में आपको बताई जाएंगी। तो वो सब चीज़ें अगर आपने सब फ्रंट पेज में लिख देंगे तो आप पाएंगे कि आपके जो नोट्स हैं वो इतने घिचपिच हो जाएंगे आ, कुछ समय बाद कि आपको खुद को पढ़ने का उनका मन नहीं करेगा। तो या तो आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं कि फ्रंट पेज पे आप अपने नोट्स बना लें और बैक पेज पे आप उसके हमेशा क्या करें कि उसमें जो करंट अफेयर वाली चीज़ें वो वहाँ पे ऐड करें। दूसरी चीज़, दूसरी अच्छी प्रैक्टिस है ये भी हो सकती है कि आप अपनी कॉपी का जो पेज है उसको डिवाइड कर लें। कैसे डिवाइड कर लें, जैसे UPSC का जो आंसर शीट होती है उस तरीके से आप इसको क्या कर लिया, आपने डिवीजन कर लिया।
इस तरीके से सिर्फ यहाँ पे आप क्या बनाएं, नोट्स बनाएं, जो साइड में जो आपने मार्जिन छोड़े उसमें क्या करें, जो करंट अफेयर से रिलेटेड जो भी चीज़ें आ रही हैं वो यहाँ पे लिख लें। यहाँ पे आप मान लीजिए ब्लू पेन से लिख रहे हैं तो यहाँ पे ब्लैक पेन से लिख लें, तो आपको पता रहेगा ये चीज़ें करंट से रिलेटेड हैं और ये चीज़ें स्टैटिक से रिलेटेड हैं। तो इस तरीके से क्या करना पड़ेगा, आपको थोड़ा सा स्मार्ट स्टडी करना पड़ेगा। नो डाउट आप लोग आठ दस घंटे हो सकता है पढ़ रहे हो, कुछ लोग बारह चौदह घंटे भी पढ़ रहे हो, लेकिन कई बार क्या होता है ये जो परीक्षा है इसमें आप अनुत्तीर्ण हो जाते हैं, आप पास नहीं कर पाते। उसके पीछे का कारण क्या है, आप हार्ड वर्क तो कर लेते हैं लेकिन जो स्मार्ट वर्क की यहाँ पे ज़रूरत होती है वो हमसे कहीं ना कहीं मिस हो जाता है। और इस एग्जाम में इतना बड़ा जब सिलेबस होता है तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका रिवीजन करना। और रिवीजन में भी आपको दोनों चीज़ें करनी है, आपको कंसेप्ट भी रिवाइज करना है और करंट अफेयर भी रिवाइज करना है। अब आप सोचिए आपका कंसेप्ट कहीं और किसी और कॉपी में लिखा हुआ है और करंट अफेयर के आपने नोट्स कहीं और बना रखे हैं, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा कि आप यहाँ पे भूकंप पढ़ें और फिर करंट अफेयर वाली कॉपी में या उन नोट्स में आप ढूँढने जाए कि मैंने पिछले एक साल में जो पढ़ाई करी है, पिछले पंद्रह महीने में जो पढ़ाई करी है, उसमें कहाँ कहाँ पे भूकंप आए जो मैं, मैं मुख्य परीक्षा के उत्तर में लिख सकता हूँ। तो वहाँ पे ध्यान रखिएगा कि करंट अफेयर और स्टैटिक जो पोर्शन है वो एक साथ करें। मैं ये सिर्फ ज्योग्राफी की बात नहीं कर रहा, आप सारे सब्जेक्ट में भी ऐसा कर सकते हैं, वो भी वहाँ पे भी इक्वली बेनिफिशियल वो रहेंगे आपके लिए। इसके बाद हमने बात करी थी कि भूगोल भूकंपों का जो वैश्विक वितरण है वो कहाँ कहाँ आपको देखने को मिलेगा, या मैं कहूँ पूरे विश्व में कहाँ कहाँ आपको भूकंप के झटके महसूस हो सकते हैं। तो इसके लिए हमने देखा था कि हमने पूरे विश्व को कितने भागों में बांटा है, चार भागों में बांट रखा है। सबसे पहले हमने बात करी थी किसकी, सबसे पहले हमने बात करी थी परिप्रशांत पेटी की या परिप्रशांत क्षेत्र की हमने बात करी थी, जो आपको कौन से महासागर में देखने को मिलेगा, नाम ही आपको बता रहा है प्रशांत महासागर में आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद हमने बात करी थी मध्य अटलांटिक पेटी की, जहाँ पे आपको कटक देखने को मिलती है और उस कटक के कारण जब सागर नितल का प्रसरण हो रहा है, सागर नितल सागर की जो मध्य जो महासागर की प्लेटें वो बीच में से टूट रही हैं, कौन सी गति हो रही है ये आप पाएंगे, ये डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री है। अब सारी गति यहाँ पे देखने को मिल रही है, तो उसके कारण क्या आते हैं यहाँ पे भूकंप आते हैं। हमने देखा था मध्य महाद्वीपीय पेटी या जिसको कहा जाता है mid mid continental belt, mid continental belt नाम से बता रहा है आपको कहाँ पे मिलेंगी, महाद्वीप में आपको देखने को मिलेंगी। कभी कभी इसको जिसको मध्य अटलांटिक पेटी बोल रहे हैं, इसको मध्य महासागरीय पेटी भी कह देते हैं। क्यों कह देते हैं, क्योंकि अटलांटिक क्या है, महासागर है, तो इसको कभी कभी मध्य महासागरीय पेटी भी कहा जाता है। तो ये महासागर में मिल रही है इसलिए महासागरीय पेटी, ये महाद्वीप पे मिल रही है इसलिए महाद्वीपीय पेटी। और इन तीनों के अलावा अगर कहीं और किसी जगह भूकंप आ गया किसी प्लेट के कारण, तो उसको आप किस नाम से जानोगे, अंतः प्लेट भूकंप के नाम से जानोगे। इसके बाद हमने सरकम पैसिफिक जोन की बात करी थी, जिसको परिप्रशांत क्षेत्र कहा जाता है। तो हमने देखा था ये कौन सा महासागर है, ये है प्रशांत महासागर। तो इसके चारों तरफ यहाँ से न्यूजीलैंड से आप देखेंगे, न्यूजीलैंड से शुरू होते हुए यहाँ जावा, इंडोनेशिया।
फिर आप देख रहे हो यहाँ पे जापान, जापान वाले क्षेत्र से कमचटका पेनिनसुला होते हुए आगे बढ़ रहा है और यहाँ पे उत्तरी अमेरिका, रॉकीज, एंडीज और ये जो पूरा क्षेत्र है यहाँ पे ये आपको देखने को मिलेगा। तो इस जो ये जो चीज बन रही है आपके सामने, इसी को क्या कहा जाता है, सरकम पैसिफिक बेल्ट कहा जाता है। अब मान लीजिए UPSC यहाँ से कोई सवाल पूछना चाहती है तो किस तरीके से प्रारंभिक परीक्षा में UPSC सवाल पूछेगी। UPSC आप कुछ पांच सात देशों के आपको नाम दे देगी और वो पूछेगी कि क्या ये देश कौन से क्षेत्र में आते हैं, परिप्रशांत क्षेत्र में आते हैं या नहीं, और उसमें से एक नाम उसने दे दिया, मान लो इजिप्ट उसने नाम दे दिया, मिस्र उसने नाम दे दिया। तो हमको ये पता है जो इजिप्ट है वो कहाँ पे देखने को मिलेगा, वो अफ्रीका में देखने को मिल रहा है। और अफ्रीका से क्या ये परिप्रशांत जो पेटी है या सरकम पैसिफिक जो जोन है या अफ्रीका तक जा रहा है या नहीं जा रहा, तो हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कहीं पे भी अफ्रीका आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके से अगर आपको कभी आपके जज्बातों के साथ UPSC को खोल खेलना है तो इस तरीके से वो आपको पांच सात देशों के नाम दे देगी और उनसे पूछ लेगी कि कौन सा सरकम पैसिफिक जोन में है या नहीं है। तो आज आपका ये होमवर्क है। क्या होमवर्क है कि अपनी एटलस में आपको देखना है, एटलस में जाएंगे तो कहीं आखिरी में आपको देखने को मिल जाएगा ये, को आपके पास कौन सी एटलस है इस पर डिपेंड करता है। तो उसमें आपको मिल जाएगा कि भूकंप से प्रभावित क्षेत्र, उसमें कुछ आपदा प्रबंधन डिजास्टर को लेके एक मैप होना चाहिए। और डिजास्टर वाले मैप में आप देखेंगे कि ये जो सरकम पैसिफिक बेल्ट है इसके बारे में कहीं ना कहीं बात हो रही होगी। तो आज आपका होमवर्क ये है, क्या करना है आपको, कौन-कौन से देश आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, आज आप ढूंढिए, नहीं होता है तो फिर मैं आपको आगे बताता रहूंगा, लेकिन आज आप ये होमवर्क करना है आपको। तो ये कौन से महासागर में आपको मिलेगी, प्रशांत महासागर में मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि हमें पता है जो प्लेटों का मूवमेंट है वो कुछ इस प्रकार हो रहा है, इसके कारण क्या हो रहा है, कौन सी प्लेट बाउंड्री बन रही है यहाँ पे, अभिसरण, और अभिसरण के कारण यहाँ पे क्या आते हैं, भूकंप आते हैं। इसके बाद हमने बात करी थी मध्य अटलांटिक पेटी के बारे में, जो आपको काम देखने को मिलेगी अटलांटिक महासागर में देखने को मिलेगी, जो एस आकार की आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे क्या होता है, कटक का निर्माण होता है और अपसारी डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री आपको देखने को मिलेगी। इसके कारण यहाँ पे क्या आते हैं, भूकंप आते हैं। यहाँ पे हमने बात करी सरकम पैसिफिक की, यहाँ पे हमने बात करी मिड अटलांटिक की। उसके बाद शुरू होता है जिसको हमने कहा था मिड कॉन्टिनेंटल, मध्य महाद्वीपीय। क्या ये भारत से होके गुजरती है? तो आप देखेंगे भारत का जो उत्तरी भाग है जिसमें हिमालय आपको देखने को मिलेगा, वहां से ये पेटी होके गुजरती है। आप यहाँ पे बहुत आसानी से देख सकते हैं कि जो प्रायद्वीपीय भारत है वहां पे आपको भूकंप देखने को नहीं मिलते। उसके पीछे कारण ये है कि कोई सी भी पेटी, जो तीन प्रमुख पेटियां हैं, वहां कोई सी भी तीन प्रमुख पेटी कहाँ से होके नहीं गुजर रही, प्रायद्वीपीय भारत से होके नहीं गुजर रही।
सबसे ज़्यादा जो भूकंप के झटके महसूस होंगे वो होंगे आपको सरकम पैसिफिक जोन में, या मैं कहूँ परिप्रशांत क्षेत्र में, उसके बाद मिड अटलांटिक, उससे बाद ये जो मध्य महाद्वीपीय है, और सबसे कम अंत है वाला जो किसी प्लेट के बीच में हो सकते हैं। प्लेट के बीच में कैसे हो सकते हैं इसके बारे में अब चर्चा करने की जरूरत नहीं है, बहुत बार आप पढ़ चुके हैं। आगे हम चलते हैं और आगे आ, काफी महत्वपूर्ण जो टॉपिक था हमको आज शुरू करना था वो क्या है, ज्वालामुखी। आप इस स्लाइड में भी देख सकते हैं, आपको ज्वालामुखी की एक तस्वीर दिखाई जा रही है, पीछे ज्वालामुखी लिखा हुआ आगे की तरफ और पीछे ज्वालामुखी। ज्वालामुखी यहाँ से निकल रहा है, इसका उद्गार यहाँ पे हो रहा है और आप देख रहे हैं कैसे जो मैग्मा है वो बाहर निकल रहा है। मैग्मा जब बाहर निकलता है तो सिर्फ मैग्मा बाहर नहीं निकलता, मैग्मा के साथ बहुत सारी और वस्तुएं भी बाहर निकलती हैं। और क्या-क्या वस्तुएं होंगी वो आज हम आगे भी देखेंगे कि मैग्मा जब बाहर निकलता है और धरती पे इस प्रकार की नदियां बहती हैं, लावा की जो है नदियां इस प्रकार आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें आपको बहुत सारी लहरें भी देखने को मिलेंगी। तो एकदम लावा जो होता है इतना गर्म होता है, जैसे आपने पानी आ, कहीं बहा दिया, एग्जैक्टली पानी तो नहीं, शहद आपने कहीं गिरा दिया और शहद बहना शुरू कर दे, इस प्रकार ये लावा बहना यहाँ पे शुरू करता है। और लावा जब शीतलन की प्रक्रिया से ठंडा होना शुरू होगा तो आपको पता ही है कौन सी चट्टान बनेगी। अगर पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। तो कल हमने यहाँ एक चीज़ और पढ़ी थी, ज्वालामुखी, ज्वालामुखी, और दूसरी हमने पढ़ी थी ज्वालामुखीयता। हमने बात करी थी volcano और हमने बात करी थी वॉल्केनिज्म को लेके। तो ज्वालामुखीयता एक बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ मतलब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि मैग्मा का जन्म हुआ और मैग्मा जब लावा में बदल गया तब तक सारी जो बातें होती है वो हम किस में करते हैं, वो हम बात करते हैं ज्वालामुखीयता में या वॉल्केनिज्म में। लेकिन volcano में अगर हम बात करें, ज्वालामुखी में हम बात करें, तो हम सिर्फ किसकी बात करते हैं, उद्गार की बात करते हैं। जब लावा ऊपर आ चुका, मैग्मा ऊपर आ चुका है और मैग्मा किसमें परिवर्तित होगा, अब लावा में परिवर्तित होगा। तो ज्वालामुखीयता एक बड़ी चीज है और उसका एक छोटा हिस्सा क्या है, ज्वालामुखी है। यहाँ तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। आपको ये चीज भी बहुत अच्छे से पता है कि ये मैग्मा कहाँ से आएगा। ज्यादातर जो आपको ज्वालामुखी देखने को मिलते हैं पृथ्वी पे, वो ये जो दुर्बल मंडल हमने देखा था यहाँ से, इस दुर्बल मंडल में जो पदार्थ है वो अर्ध तरल अवस्था में। क्यों अर्ध तरल अवस्था में? क्योंकि हमें पता है कि जैसे जैसे गहराई बढ़ेगी तापमान क्या होगा, बढ़ेगा। साथ ही साथ एक और चीज हमको पता है कि दुर्बल मंडल के आसपास या मेंटल वाले, ऊपरी मेंटल वाले क्षेत्र में आपको किस प्रकार के पदार्थ देखने को मिलेंगे, आपको रेडियोधर्मी पदार्थ देखने को मिलते हैं।
क्योंकि यहाँ पे रेडियोधर्मी पदार्थ भी हैं, साथ ही साथ यहाँ पे तापमान भी अधिक है, तो रेडियोधर्मी पदार्थ क्या होता है, इनका विखंडन होता है। जब रेडियोधर्मी पदार्थ विखंडन होता है, जब ये टूटते हैं तो क्या उत्सर्जित करते हैं, ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं। तो यहाँ पे भी ऊर्जा का उत्सर्जन हो रहा है, यहाँ पे पहले से ऊर्जा है, तो इतनी सारी ऊर्जा होने के साथ क्या होता है, यहाँ पे जो पदार्थ है वो किसमें बदल जाते हैं, मैग्मा में परिवर्तित हो जाते हैं। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले मैग्मा होता क्या है। क्या मैग्मा में सिर्फ अर्ध तरल पदार्थ ही आपको देखने को मिलेंगे या और कुछ भी आपको इस मैग्मा में देखने को मिलेगा? तो आपको हो सकता है जान के शौक लगे कि मैग्मा में आपको तीनों पद, तीनों अवस्थाएं देखने को मिलेंगी। कुछ पदार्थ ठोस अवस्था में देखने को मिलेंगे, कुछ आवास जो पदार्थ है वो द्रवीय अवस्था में देखने को मिलेंगे और कुछ आपको गैस में भी देखने को मिलेंगे। तो तीनों जो पदार्थ की अवस्थाएं होती है वो तीनों अवस्था आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, मैग्मा में देखने को मिलेंगी। क्यों ऐसा मिलती है कि मानो किसी चट्टान, चट्टान का गलनांक बिंदु बहुत ज़्यादा है तो वो पूरी तरीके से गल नहीं पाएगी, गल नहीं पाएगी इसका मतलब वो थोड़ा सा किसमें रहेगी, अभी ठोस अवस्था में रहेगी। तापमान बहुत अधिक है, कुछ चट्टानें ऐसी भी होंगी जो द्रवीय अवस्था में बदल गई, तो यहाँ पे आपको द्रव भी देखने को मिलेगा। हमको पता है कि मैग्मा के साथ जब कोई द्रवीय अवस्था में चट्टानें बदल गई तो दो चट्टानें अगर ठोस अवस्था में तो कोई क्रिया और कोई अभिक्रिया वो साथ में नहीं करेंगी, लेकिन जब द्रवीय अवस्था में हो गई, तापमान बहुत अधिक है, दाब बहुत अधिक है, तो क्रियाएं करेंगी, केमिकल रिएक्शन होंगी दोनों में साथ साथ, और जब केमिकल रिएक्शन दोनों में साथ साथ होती है तो कुछ रिजल्ट बनेगा। जैसे केमिस्ट्री की लैब में अगर आप गए तो केमिस्ट्री की लैब में अगर आप दो केमिकल जो द्रव में है उनको अगर मिला देंगे तो क्या होगा, कुछ ना कुछ गैस वहां से उत्सर्जित होना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे भी ऐसा होता है कि कुछ गैसों का उत्सर्जन शुरू हो जाता है। तो मैग्मा में तीनों चीजें आपको देखने को मिलती है, ठोस, द्रव्य और गैस। यहाँ पे कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं लावा क्या होता है और मैग्मा क्या होता है। तो हमको एक बात तो बहुत अच्छे से पता है कि अगर पृथ्वी के धरातल के, पृथ्वी की भूपर्पटी के नीचे अगर ये अर्ध तरल पदार्थ है तो इसी को आप क्या कहोगे, इसको आप जानोगे मैग्मा के नाम से। और यही अगर अर्ध तरल पदार्थ बाहर आ गया तो इसी को आप क्या कहोगे, इसी को आप लावा कहोगे। ये बिल्कुल ऐसे समझिए कि आपका घर पे नाम चिंटू हो सकता है, आपका स्कूल में नाम जो विद्यालय में या महाविद्यालय में आपका नाम आनंद हो सकता है, ठीक है। और कोई और जिससे आप लगातार रात में फ़ोन पे बात करते हैं वो आपको बाबू, सोना, जिस नाम से पुकारना चाहे उस नाम से पुकार सकता है। तो आप इंसान तो एक ही हैं, <clears throat> इंसान एक है लेकिन नाम अलग अलग है, तो वो पदार्थ तो एक ही है। जब पृथ्वी के अंदर था तो मैग्मा हो गया, जब घर में है तो नाम चिंटू है, घर से बाहर चला गया तो बोला कि नाम में कुछ वजन होना चाहिए तो नाम उसका आनंद रख दिया, अब इसका नाम क्या हो गया, लावा हो गया है। <clears throat> तो क्या क्या डिफरेंस होता है इसमें?
आप आप एक बात बताइए, ज़्यादा खतरनाक क्या है, मैग्मा ज़्यादा खतरनाक है या लावा ज़्यादा खतरनाक है? तो हमें ये पता है कि मैग्मा तो क्या है, पृथ्वी के नीचे है, तो ये तो हमको डायरेक्टली कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा है। लेकिन अगर लावा, लावा कब होगा, जब मैग्मा बाहर आ जाएगा, तो ज़्यादा खतरनाक हमारे लिए कौन है, ज़्यादा खतरनाक हमारे लिए लावा है। तो इसी को कहा जाता है ये बहुत वॉलेटाइल है। क्या है ये, बहुत वॉलेटाइल, और इस ये होता है वाष्पशील। बहुत कैसा होता है ये, वाष्पशील। तो खतरनाक भी कौन है, लावा है, और ज़्यादा वाष्पशील भी कौन है, लावा है। मैग्मा हमको कोई नुकसान तो पहुंचा नहीं रहा, हो सकता है जहाँ पे हम लोग खड़े हैं उसके नीचे भी बहुत सारी संवहन धाराएं चल रही हैं, और संवहन धाराएं में क्या चल रहा होगा, मैग्मा चल रहा होगा, लेकिन वो हमको कोई नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा है। लेकिन मान लीजिए मैग्मा ही जहाँ पे आप खड़े हैं, ये यहाँ पे ज्वालामुखी उद्गार हो जाए तो मैग्मा किसमें परिवर्तित हो जाएगा, लावा में परिवर्तित हो जाएगा। तो अगर लावा में मैग्मा परिवर्तित हो गया, जहाँ हम खड़े हैं वहाँ ज्वालामुखी का उद्गार हो गया, तो हम कौन सी चट्टानों में परिवर्तित हो जाएंगे, हम आग्नेय चट्टानों में परिवर्तित हो जाएंगे, और ऐसे आग्नेय चट्टानें बनेंगे कि हमारे जीवाश्म भी समाप्त हो जाएंगे। तो यहाँ तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं कि ज्वालामुखी को कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है। <clears throat> हाँ, मैंने कुछ कमेंट सेक्शन में बातचीत देखी आपकी कि सर आप नीचे क्या देखते हैं। हाँ, अगर लाइव क्लास होती है तो माना जाता है कि कमेंट देख रहे होंगे, लेकिन अगर रिकॉर्डेड क्लास है तो उसमें आप नीचे क्या देखते हैं, नीचे जो सिस्टम होता है बच्चा उसको देखना पड़ता है कई बार। क्यों देखना पड़ता है कि कई बार ऐसा होता है कि मैं लगातार क्लास में डिलीवरी कर रहा हूँ और वो रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है, तो बार बार इस बात पे नज़र देखनी पड़ती है कि जो मैं बोल रहा हूँ वो रिकॉर्ड हो रहा है या नहीं हो रहा है, या मेरी जो आवाज़ है वो प्रॉपर जा पा रही है या नहीं जा पा रही है, तो इसलिए मेरे को बार बार नीचे देखना पड़ता है। तो ज्वालामुखी को आ, कुछ भागों में विभाजित किया जा सकता है, कुछ आधार पर हम ज्वालामुखी को क्या करेंगे, विभाजित करेंगे। तो सबसे पहले हम जो विभाजन करते हैं वो उद्गार की अवधि के आधार पर करते हैं। उद्गार की अवधि आप ऐसे समझिए कि एक ज्वालामुखी है, वो पहले किसी जमाने में, हाँ इतिहास में कभी वो उसमें उद्गार हुआ होगा, लेकिन पिछले 400-500 सालों में उसमें कोई ज्वालामुखी का उद्गार नहीं हुआ है। दूसरे ज्वालामुखी ऐसे हो सकते हैं कि जिनमें 100 साल पहले ज्वालामुखी उद्गार हुआ है, लेकिन कभी-कभी अब भी बहुत छोटे-छोटे रूप में ज्वालामुखी का उद्गार होता रहता है। कभी उसमें से गैसें बाहर आ जाती हैं, कभी उसमें से जल वाष्प बाहर आ जाता है। इस प्रकार आ, वो ज्वालामुखी उद्गार उसमें होता रहता है। और कुछ ज्वालामुखी ऐसे हैं जिसमें लगातार ज्वालामुखी उद्गार हो रहा है। हो सकता है वो हर 10 से 15 मिनट में हो रहा हो, हो सकता है वो एक महीने दो महीने के अंतराल में हो रहा हो। ऐसे हालांकि कोई फिक्स टाइम पीरियड नहीं हो सकता है कि इतनी दिनों बाद ही ज्वालामुखी में उद्गार होगा, वो उसकी मर्जी है, संवहन धारा पे डिपेंड करता है। वो नीचे संवहन धारा कितना क्या लेके आ रही है, मैग्मा लेके आ रही है, मैग्मा जितना लेके आएगी उतना लावा बाहर निकल जाता जाएगा और उतना उद्गार ज्वालामुखी में होता रहेगा। तो उद्गार की अवधि के आधार पर विभाजित हम करेंगे। फिर हम बात करेंगे वितरण के आधार पर। वितरण के आधार पर हम लोग क्या बात करेंगे कि कहाँ पे स्थित है ये, कहाँ पे स्थित है का मतलब क्या ये प्लेटों की सीमांत पे स्थित है, प्लेट की बाउंड्री पे वो स्थित है। प्लेट बाउंड्री का मतलब मान लीजिए एक प्लेट है और इसकी बाउंड्री ये है, तो क्या ये यहाँ पे प्लेट सीमांतों पे स्थित है या कहीं प्लेट के बीचों बीच ये कोई अवस्थित है। तो अंतर प्लेटीय हो सकता है, मतलब प्लेट के भीतर ही हो कहीं पे, या प्लेटों के सीमांत पे हो, प्लेट बाउंड्री पे हो। तो इसको हम किस नाम से जानते हैं, वितरण के आधार पे जानते हैं। और जो तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है विस्फोटकता के आधार पर। सवाल यहाँ से UPSC ने पूछा हुआ भी है और आ, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ से फिर से सवाल पूछ ले UPSC. हालांकि इंपॉर्टेंट हमारे लिए तीनों है। अगर ज्वालामुखी से रिलेटेड कोई प्रश्न आता है तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें बतानी पड़ेगी, लेकिन हो सकता है UPSC सीएससी की जो मुख्य परीक्षा है उसमें डायरेक्टली वो पूछ ले कि विस्फोटकता के आधार पर या एक्सप्लोजन के बेसिस पे जो आपका volcano है, जो आपका ज्वालामुखी है, उसको कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है। तो विस्फोटकता के आधार पर हम देखेंगे इसको जनरली दो भागों में विभाजित हम करते हैं। कौन कौन से? एक होता है सेंट्रल इरप्शन जिसको कहा जाता है केंद्रीय उद्गार, दूसरा होता है दरारी उद्गार जिसको कहा जाता है फिशर इरप्शन। मतलब दरारी उद्गार मतलब आ, ये दो प्लेटें थी और प्लेटों के मध्य क्या हुई, दरार आ गई, दरार आ गई तो प्लेटें एक दूसरे से दूर चली जाएंगी और बीच से आराम से क्या होगा, ज्वालामुखी आ जाएगा। जब बिल्कुल आराम से नीचे से लावा ऊपर आ रहा है तो आप पाएंगे कि जो, जो ज्वालामुखी है वो बहुत ज़्यादा विस्फोटक नहीं होगा। लेकिन आप सोचिए कि प्लेट को तोड़ के उसको ऊपर आने की कोशिश कर रहा है वो, और जब प्लेट को तोड़ के आने की कोशिश कर रहा होगा, एक पाइप से आ रहा होगा, पाइप से लगातार प्रेशर बना रहा है वो, और जब पाइप से प्रेशर बना रहा है प्लेट पे, और जब वो प्लेट को तोड़ेगा तो बहुत ज़्यादा विस्फोटक रूप में वो बाहर आएगा। तो विस्फोटकता के आधार पर, वितरण के आधार पर और उद्गार की अवधि के आधार पर हम किसको विभाजित करते हैं, ज्वालामुखी को विभाजित करते हैं। सबसे पहले चलते हैं उद्गार की अवधि के आधार पर कि कितने समय पे इसमें क्या हो रहा है, उद्गार हो रहा है। तो हम तीन भागों में इसको विभाजित करते हैं। पहला है सक्रिय ज्वालामुखी, दूसरा है प्रसुप्त ज्वालामुखी और तीसरा है मृत ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी को कहा जाता है एक्टिव volcano, प्रसुप्त ज्वालामुखी को कहा जाता है डॉर्मेंट volcano और मृत ज्वालामुखी को कहा जाता है एक्सटिंक्ट volcano.
अब क्या होते हैं ये तीनों? देखिए, नाम पे अगर जाएंगे तो नाम से आप बहुत आसानी से इस चीज को पता लगा सकते हैं कि क्या होते हैं। सक्रिय ज्वालामुखी, आप ऐसा समझिए एक इंसान जिसको लगातार किसी भी बात पे गुस्सा आ जाए, मतलब आपने उसको हलो भी बोला तो हो सकता है वो गुस्सा कर दे आपको, तो उसका कोई पता नहीं है आपको कि कब वो गुस्सा करेगा, कब वो गुस्सा नहीं करेगा, किस बात पे वो नाराज हो जाए, किस बात पे नाराज ना हो। तो ऐसे जो इंसान है वो कैसे इंसान है? वो सक्रिय ज्वालामुखी वाले इंसान है। हमको कोई जानकारी है नहीं, लगातार हो सकता है कि लगातार वो तीन दिन आपसे गुस्सा रहा है, लगातार सात दिन वो आपसे गुस्सा रहा है, लगातार साल भर आपसे गुस्सा रहा है। तो वो जो ज्वालामुखी होंगे वो कैसे ज्वालामुखी होंगे? सक्रिय ज्वालामुखी। अर्थात अर्थात ऐसे ज्वालामुखी जो जिनका इरप्शन, जिनका उद्गार कभी भी हो सकता है, और पिछले अगर हम कुछ भूतकाल की अगर हम बात करें तो लगातार उसमें हमने क्या देखे, उद्गार देखे हैं। तो इस प्रकार के जो ज्वालामुखी होते हैं उनको क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है सक्रिय ज्वालामुखी। तो क्या ऐसे ज्वालामुखी पृथ्वी पे स्थित हैं? तो हमने, अगर आपको याद हो तो हमने बात करी थी कि स्ट्रॉम्बोली ज्वालामुखी की। तो स्ट्रॉम्बोली जो ज्वालामुखी है वो किस प्रकार का ज्वालामुखी है? वो सक्रिय ज्वालामुखी है। क्या भारत में कोई सक्रिय ज्वालामुखी है? तो भारत में जो अंडमान निकोबार के द्वीप द्वीप हैं उसके बिल्कुल पास में आपको बैरन बैरन एक ज्वालामुखी देखने को मिलेगा। अब उसको किस स्थिति में माना जाता है? सक्रिय स्थिति में। अब माना जाता है, इसका मतलब इससे पहले उसको किस में मापा जा जाता था? प्रसुप्त में। लेकिन पिछले कुछ सालों में हमने देखा है उसमें लगातार जल वाष्प निकल रहे हैं, कभी-कभी उसमें क्या निकलना शुरू हो जाता है, कभी-कभी जल वाष्प के साथ गैसें भी बाहर आना शुरू हो जाती हैं। तो वो भी किस में आएगा? सक्रिय ज्वालामुखी में आएगा। इसके बाद बात करते हैं प्रसुप्त ज्वालामुखी की, डॉर्मेंट ज्वालामुखी। एक घायल शेर समझिए इसको। घायल शेर मतलब आ, ये शेर है जो पहले तो सक्रिय था लेकिन अब क्या हो चुका है, प्रसुप्त हो चुका है। अब इसको ऐसा है कि शिकार दिख गया तो उस पर हमला कर लेगा, अगर नहीं मिला तो बहुत ज़्यादा चल फिर नहीं सकता। इस तरीके से इसकी स्थिति हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि पिछले भूतकाल में जब तक हमको जानकारी है इस चीज़ की तो इसमें उद्गार हुए हैं, लेकिन पिछले पचास सालों में, पिछले सौ सालों में हमने इसमें उद्गार नहीं देखा है। तो जो ऐसे ज्वालामुखी जो हमको पता है कि उद्गार हो सकता है इनमें और उद्गार हुआ भी है, लेकिन पिछले कुछ समय से इनमें उद्गार आपको देखने को नहीं मिल रहा है, तो ऐसे ज्वालामुखियों को किस नाम से आप जानोगे? प्रसुप्त ज्वालामुखी या डॉर्मेंट ज्वालामुखी। क्या भारत में ऐसा कोई ज्वालामुखी है? तो आप देखेंगे नारकोंडम नाम से एक ज्वालामुखी आपको देखने को मिलेगा। वो कैसा है? प्रसुप्त ज्वालामुखी आपको देखने को मिलेगा। क्या मृत ज्वालामुखी क्या होते हैं, या मैं बात करूं एक्सटिंक्ट, इनको अंग्रेजी में कहा जाता है एक्सटिंक्ट।
एक्सटिंक्ट मतलब ये विलुप्त हो चुके हैं। विलुप्त हो चुके हैं मतलब अब इनमें कभी भी पिछले कई सालों से, कई सालों से मतलब पिछले पचास सौ सैकड़ों सालों से यहाँ पे हमने कोई उद्गार देखने को हाँ, उद्गार देखने को हमें नहीं मिला है। उद्गार किस चीज़ का देखने को नहीं मिला है? ना ही हमको यहाँ पे कोई लावा देखने को मिला है, ना ही कोई जल वाष्प देखने को मिली है, साथ ही साथ कोई गैसों का उद्गार भी नहीं हुआ है। तो ऐसे ज्वालामुखी होते हैं? हाँ, ऐसे ज्वालामुखी हैं। अगर आपने रोबोट मूवी देखी है, रोबोट मूवी जो रजनीकांत सर की मूवी है, अगर आपने वो मूवी देखी है तो उसमें एक गाना है, रोबोट आ, दो आ चुकी हैं वैसे तो, अगर आपको जानकारी है तो रोबोट 2.0 आ चुकी है, और उससे पहले जो रोबोट मूवी आई थी तो उस पहली वाली रोबोट में एक गाना था किलीमंजारो। तो किलीमंजारो क्या है? किलीमंजारो एक ज्वालामुखी का नाम है, और वो ज्वालामुखी कैसा है? वो मृत ज्वालामुखी है। तो उसमें आप शूटिंग में, बहुत सारी मूवीज की भी शूटिंग होती है वहाँ पे, लोग टूरिस्ट भी जाते हैं वहाँ पे घूमने। तो वो कैसे ज्वालामुखी है? वो मृत ज्वालामुखी है। मतलब इसमें पिछले काफ़ी दिनों से, काफ़ी सालों से क्या नहीं हुआ है? उद्गार नहीं हुआ है। तो ऐसे ज्वालामुखी जहाँ लगातार उद्गार होते रहते हैं वो है सक्रिय ज्वालामुखी। ऐसे ज्वालामुखी जहाँ पे उद्गार होने की संभावना है, हमें नहीं पता है कब होगा, वो कैसे होंगे? प्रसुप्त, लेकिन काफी टाइम से इसमें उद्गार नहीं हुआ है। डॉर्मेंट स्टेडियम, डॉर्मेंट इनको कहा जाता है, डॉर्मेंट इनको कहा जाता है एक्टिव। एक्टिव लगातार एक्टिव हैं तो डॉर्मेंट कभी कभी, जैसे हाँ हमारी पढ़ाई के दौरान ये सारी चीज़ें बहुत होती हैं कि हम डॉर्मेंट जो है स्टेट में होते हैं, कभी तो हमारा मन करता है पढ़ने का कि तो हम छः छः आठ आठ घंटे एक साथ पढ़ लेते हैं, कभी हमारा मन नहीं करता है। लेकिन आपको कोशिश ये करनी है कि प्रसुप्त जो आपकी अवस्था, ये डॉर्मेंट जो स्टेट है, आप इससे किसमें आ जाए? सक्रिय अवस्था में। आप लगातार और डेली की डेली क्या करते रहें? पढ़ते रहें। साथ ही साथ क्या करना है, चैनल जो सेशन है उसको लाइक करते रहें और कमेंट में बताते भी रहें कि कैसा चल रहा है सब कुछ। और मृत ज्वालामुखी, ऐसे लोग जिन्होंने अटेम्प्ट दे लिए, बत्तीस साल की उम्र हो चुकी है, छह अटेम्प्ट दे चुके हैं, उसके बाद अब अटेम्प्ट नहीं बाकी हैं, तो आप किस स्थिति में पहुंच जाएंगे? मृत अवस्था में वो पहुंच जाएंगे। तो ये किसके आधार पर हमने विभाजन किया है? उद्गार की अवधि के आधार पर हमने विभाजन किया है। इसमें उदाहरण आपको जरूर पता होना चाहिए। सक्रिय का कौन सा उदाहरण है, नोट्स में लिखते रहिए। स्ट्रॉम्बोली इसका उदाहरण है। प्रसुप्त में नारकोंडम हमने पढ़ा जो भारत में आपको देखने को मिलेगा, और मृत में आपको किलीमंजारो आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद करें वितरण के आधार पर। वितरण के आधार पर दो आप देख रहे हैं, प्लेट सीमांत और अंतः प्लेटीय। अब क्या होता है प्लेट सीमांत और क्या होता है अंतर प्लेटीय, आप ऐसा समझिए, कि एक प्लेट है, प्लेट की ये बाउंड्री आपको देखने को मिल रही है, ये प्लेट की बाउंड्री और ये प्लेट के मध्य में। तो अगर ज्वालामुखी का उद्गार प्लेट की सीमा पे के निकट हो रहा है, प्लेट की सीमा पे हो रहा है, के सीमा अंत पे हो रहा है, तो ऐसे जो ज्वालामुखी है वो कैसे होंगे? प्लेट सीमांत ज्वालामुखी होंगे। और कहीं बीच से, बीच से मतलब आप देख रहे हैं ये कहीं इस प्रकार से ज्वालामुखी का उद्गार हो जाए तो ऐसे जो ज्वालामुखी होंगे वो कैसे होंगे? अंतः प्लेटीय ज्वालामुखी होंगे। तो क्या ऐसे कोई ज्वालामुखी होते हैं या नहीं होते हैं? तो इसको आप देखेंगे, क्या प्लेट सीमाएं आपने कभी देखी हैं प्लेट सीमाएं? तो अगर आपको याद होगा कि अपसारी जो प्लेटें होती हैं, प्लेटें क्या होती हैं वहाँ पे दूर दूर जा रही हैं, प्लेटें दूर दूर जानी तो बाउंड्री बन गई, यहाँ पे बाउंड्री बन गई, बाउंड्री जैसे ही बनेगी मतलब प्लेट सीमांत, और वहाँ पे भी क्या जो ज्वालामुखी है वो उद्गार होगा, तो हमें पता है कि हाँ वहाँ पे भी ज्वालामुखी उद्गार होगा। क्यों होगा? क्योंकि ऊपर से अब क्या हट चुका है, दाब उस पे से हट चुका है। तो वहां पे कटकों का निर्माण होता है, याद आ रहा है आपको कि किनका निर्माण होता है? कटकों का निर्माण होता है। तो ये जो कटक का निर्माण होता है ये कहाँ पे होता है? प्लेट सीमांतों पे होता है। बात करें अंतः प्लेटीय, अंतः प्लेटीय प्लेट के मध्य अगर ज्वालामुखी का उद्गार हो रहा है तो क्या होगा? अब ऐसा समझिए कि यहाँ पे बार बार क्या बाहर आ रहा था, लावा बाहर आ रहा था, और प्लेटें, कोई प्लेट है वो लगातार इस दिशा में आगे की ओर बढ़ रही है, वो प्लेट यहाँ पे पहुंची लगातार, जो अब लावा तो लगातार बाहर आ रहा है और प्लेट इस पे आगे चलती हुई जा रही है। जहां से, जहां से ज्वालामुखी आ, आप देखेंगे ये मैग्मा, बहुत सारा मैग्मा है यहाँ पे, और ये मैग्मा क्या होगा, बाहर आ रहा होगा। तो ये जो मैग्मा का स्टोर हाउस है, मैग्मा का क्या ये स्टोर हाउस है जहाँ पे बहुत सारा मैग्मा जमा हुआ है और संवहन धाराओं से बाहर आ रहा है, इसको कहा जाता है हॉट स्पॉट। क्या कहते हैं इसको? Hot spot. हॉट स्पॉट क्यों कह रहे होंगे? हॉट मतलब गर्मी बहुत है। क्यों गर्मी? क्योंकि यहाँ पे मैग्मा है, मैग्मा का तापमान आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। इसको कहा जाता है तप्त स्थल। क्या कहते हैं इसको? तप्त स्थल। <clears throat> ठीक है। अब आप ये समझिए कि सिर्फ एक हॉट स्पॉट प्रेजेंट है और हुआ ये कि ये प्लेट इस प्रकार आगे जा रही थी और इस हॉट स्पॉट में से अचानक से जो मैग्मा है वो ऊपर की ओर आया संवहन धाराओं के रूप में और वो यहाँ से लावा के रूप में उद्गार इसका हो गया। तो एक बार हुआ यहाँ पे उद्गार, लेकिन ये प्लेट तो लगातार मूव कर रही है, तो दूसरा उद्गार जो होगा वो इसके बाद होगा, यहाँ से कहीं तीसरा उद्गार होगा वो इसके बाद होगा। तो आप देखेंगे जब प्लेट, ये प्लेट थी, ये गति कर रही है और यहाँ पे लगातार क्या हो रहा है, उस हॉट स्पॉट के कारण लगातार ज्वालामुखी बाहर आ रहे हैं, लावा बाहर आ रहा है। तो ये प्लेट, इसकी आप गति देखेंगे तो थोड़ी देर बाद ये प्लेट आपको यहाँ देखने को मिलेगी कुछ इस प्रकार।
इस प्रकार देखने को मिली। थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर का मतलब यहाँ पे बात हो रही है कुछ करोड़ों साल की, है ना, कुछ करोड़ों साल बाद ये प्लेट आपको यहाँ देखने को मिलेगी। लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे कि ये जो तप्त स्थल से निकला हुआ जो मैग्मा है वो यहाँ पे इस प्रकार, इस प्रकार इसका जो लावा है वो जमना शुरू हो जाएगा। अगर इन सबको मैं जोड़ दूं तो आपको क्या देखने को मिल रही है, रेखा देखने को मिल रही है, एक लाइन देखने को मिल रही है। तो ये ज्वालामुखी जो रेखा आपको देखने को मिली, ये कब देखने को मिली? जब कितने हॉट स्पॉट हैं, सिर्फ एक हॉट स्पॉट है, एक तप्त स्थल है, और ये तप्त स्थल पे जो प्लेट है वो लगातार आगे की ओर बढ़ रही है। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगी, एक रेखा, एक लाइन देखने को मिलेगी। दूसरा केस क्या हो सकता है? दूसरा केस ये हो सकता है कि ये आपकी प्लेट है और यहाँ पे ऐसे बहुत सारे क्या है, तप्त स्थल हैं, बहुत सारे हॉट स्पॉट हैं। प्लेट तो आ, गति कर ही रही है अपनी गति से, आगे की ओर बढ़ेगी। तो ये प्लेट जब यहाँ पे पहुंचेगी, प्लेट यहाँ पे पहुंची और कुछ करोड़ों साल बाद थोड़ा और आगे पहुंच जाएगी, लेकिन जैसे कुछ करोड़ों साल बाद यहाँ पे पहुंचेगी तो यहाँ पे लगातार आपको बहुत सारे ऐसे गुच्छे दिखाई देंगे। क्या दिखाई देंगे? गुच्छे दिखाई देंगे। ये गुच्छे किस कारण बने? क्योंकि बहुत सारे हॉट स्पॉट थे और बहुत सारे हॉट स्पॉट के ऊपर से क्या गई है, ये प्लेट गई है। तो यहाँ पे क्या मिलेंगे आपको, बहुत सारे गुच्छे देखने को मिलेंगे। देखिए बहुत आसानी से इसको समझना है ना, कंफ्यूज आप मत होना इसके लिए। आप समझिए ये वो प्लेट है, ये वो हॉट स्पॉट है। अब प्लेट इस पे गति कर रही है। आप इसको समझ लीजिए, जो लालटेन है, लालटेन जो केरोसिन से जलती है वो है, और उसके ऊपर से अगर आप ऐसे पेपर गुजारोगे तो क्या होगा, लालटेन जब जलती है तो उसमें से काला धुआं निकलेगा, क्योंकि केरोसिन से जलती है उसमें कार्बन होता है। तो वो जो काला धुआं है वो आप देखेंगे कि यहाँ पे वो जमा होता जाएगा। तो आपको सीधी एक क्या देखने को मिलेगी, एक सीधी रेखा देखने को मिलेगी। वहीं पे अगर आपने बहुत सारे लालटेन रख दिए नीचे, बहुत सारे लालटेन रख दिए जला के, और उनके ऊपर से इस प्लेट को गुजारा, तो आपको क्या देखने को मिलेगा, इस प्रकार के गुच्छे आपको देखने को मिलेंगे। इसको कहा जाता है ज्वालामुखी गुच्छे और उसको कहा जाता है ज्वालामुखी रेखाएं। तो यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। आपसे पूछा जा सकता है कि ज्वालामुखी रेखाएं या ज्वालामुखी गुच्छे कहाँ पे प्राप्त होंगे, तो आपको पता होना चाहिए ज्वालामुखी रेखाएं और ज्वालामुखी जो गुच्छे हैं वो कहाँ पे प्राप्त होंगे आपको, अंतः प्लेटीय, प्लेट के मध्य आपको ये प्राप्त होंगे, जबकि प्लेट सीमांतों पे आपको क्या प्राप्त होंगी, कटकों का निर्माण होगा। यहां तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अब लास्ट जो है वो क्या है, लास्ट हम पढ़ेंगे विस्फोटकता के आधार पर। और विस्फोटकता के आधार पर कितने भागों में विभाजित किया जाता है, तो केंद्रीय विस्फोटक और दूसरा है शांत दरारी। शांत दरारी क्या होते हैं पहले इसको समझते हैं।
ये दो प्लेटें हैं और इन दोनों प्लेटों के मध्य क्या है, आ, कुछ कौन सी गति होने लगी, एक दूसरे से दूर जाने लगी, ऐसे समझिए। जब दूर जाएंगे तो अपसारी गति हो रही है, अपसारी गति हो रही है तो क्या होगा, बहुत आसानी से अब ऊपर से कोई प्रेशर हट चुका है, नीचे से क्या आने की कोशिश करेगा, नीचे से पहले आ, कोशिश कर रहा था मैग्मा बाहर आने की, लेकिन अब यहाँ पे आराम से जगह हो चुकी है, आराम से जगह हो चुकी है तो बहुत प्यार से अब जो मैग्मा है वो लावा बन के बाहर आ जाएगा। जब बाहर आ जाएगा तो बहुत शांत से आएगा, तो इसलिए इसको क्या नाम दिया, शांत दरारी। लेकिन वहीं पे सोचिए ये प्लेट नहीं हट रही है अपनी जगह से, नीचे से आ, मैग्मा लगातार बाहर आने की कोशिश कर रहा है और एक बहुत छोटे से पाइप से आने की कोशिश कर रहा है। बहुत छोटा सा पाइप मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जितना छोटा, जितना पतला पाइप होगा उतना ज़्यादा प्रेशर लगाएगा वो, और जब प्रेशर लगाएगा तो क्या होगा, इस प्लेट को टक ऐसे ठोक के बाहर आने की कोशिश करेगा और ठोकते ठोकते एक दिन क्या होगा, इस प्लेट को वो तोड़ देगा और तोड़ने के बाद बहुत तेजी से, बहुत विस्फोटकता के साथ वो क्या होगा, बाहर आएगा। ये कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या है, वो हॉट स्पॉट आपको देखने को मिल रहा है। क्या यहाँ पे वो तप्त स्थल है जहाँ पे मैग्मा बहुत सारा भरा हुआ है, ये है वो हॉट स्पॉट, ये वाला जो इलाका। एक पाइप है, एक पाइप से क्या आने की कोशिश कर रहा है, बार बार आ, जो मैग्मा है बाहर आने की कोशिश कर रहा है। ये वो धरातल था, पहले इसको तोड़ा और तोड़ने के बाद लावा बाहर आया और जैसे लावा बाहर आता गया ऐसे ऐसे ये फैलता गया और फैलने के बाद अब इसने किसका निर्माण कर लिया, एक शंकु का निर्माण कर लिया है। लेकिन मान लीजिए इस शंकु के ऊपर ये चट्टाने आग्नेय चट्टाने बन गई हैं। कैसी बन गई है, आग्नेय चट्टाने बन गई हैं। और इस हॉट स्पॉट से लगातार प्रेशर कौन लगाता रहेगा, नीचे से दाब लगाता रहेगा मैग्मा, और क्या करेगा, इस आग्नेय चट्टान को तोड़ के बहुत विस्फोट के रूप में बाहर आएगा, उद्गार होगा और लावा यहाँ से बहना शुरू कर देगा। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी को क्या कहते हैं, केंद्रीय विस्फोटक ज्वालामुखी कहते हैं। परीक्षा की दृष्टि से जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जहां से सवाल बनते हैं, वो ये केंद्रीय विस्फोटक ही है। केंद्रीय विस्फोटक के बहुत सारे प्रकार भी होते हैं, बहुत सारे प्रकार मतलब आप देखेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे हवाईयन तुल्य, यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे स्ट्रोम्बोलियन तुल्य, विसुवियस तुल्य, प्लीनियन तुल्य, इस प्रकार के बहुत सारे ज्वालामुखी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो आगे हम पढ़ेंगे कि केंद्रीय विस्फोटक जो ज्वालामुखी होते हैं इनको भी कई प्रकारों में विभाजित किया जाता है। तो ये क्या होते हैं प्रकार, किस आधार पर हमने इसको विभाजित किया, ये हम पढ़ेंगे अगली क्लास में। जाने से पहले एक छोटी सी चीज और, जाने से पहले एक छोटी सी चीज क्या है कि जब आप देखेंगे कि लावा और मैग्मा ये दोनों का फर्क तो हमने पढ़ा, इसमें आप एक और चीज पढ़ेंगे, एक होता है अम्लीय, अम्लीय लावा होता है और दूसरा होता है क्षारीय लावा।
अम्लीय लावा और क्षारीय लावा। तो जो अम्लीय लावा, या इसको मैं कहूँ एसिडिक, एसिडिक और इसको कहना होगा बेसिक। तो जो अम्लीय लावा होता है इसमें जो सिलिका होता है वो ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। अब ज़्यादा कितना, करीब करीब माना जाता है कि 80% से भी ज़्यादा सिलिका आपको कहाँ देखने को मिलेगा, अम्लीय लावा में। जबकि मैं बात करूं क्षारीय लावा में तो 50% से भी कम आपको क्या देखने को मिलेगा, सिलिका की मात्रा। तो अगर सिलिका की मात्रा ज़्यादा है, अगर सिलिका की मात्रा अगर ज़्यादा है तो वो किस प्रकार का लावा हुआ, वो हुआ अम्लीय लावा। वहीं पे अगर सिलिका की मात्रा कम है, सिलिका की मात्रा अगर कम है तो वो कैसा लावा हुआ, वो हुआ क्षारीय लावा। इसी बेसिस पे हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि कौन सा लावा पतला होता है और कौन सा लावा गाढ़ा होता है। पतला और गाढ़ा ऐसे समझिए कि आपने गिलास में, एक गिलास में आपने पानी लिया, दूसरे गिलास में आपने शहद लिया, आपने पानी को गिराया नीचे और आपने एक तरफ से शहद को नीचे गिराया, दोनों जमीन पे गिर चुके हैं। तो पानी आप देखोगे जमीन में बह के आगे चला जाएगा, लेकिन जो शहद है वो उतनी दूरी तय नहीं कर पाएगा। इसका मतलब जो गाढ़ा जो पदार्थ है वो बहुत दूर तक नहीं जा पाएगा, लेकिन जो पतला पदार्थ है, जो पानी जैसा पदार्थ है, वो बहुत दूरी तक रास्ता तय कर लेगा। तो यहाँ पे ज्वालामुखी में हम बहुत इंपॉर्टेंटली, बहुत आगे ये बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन हो जाता है कि कौन सा जो लावा है वो गाढ़ा है और कौन सा लावा जो है वो पतला है। उन दोनों का जो आधार है वो इस आधार पे ही हम लोग उसको विभाजन उसका करेंगे कि वो सिलिका की मात्रा उसमें कम है या सिलिका की मात्रा उसमें ज़्यादा है। अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, अगर नहीं तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग केंद्रीय विस्फोटक के जो वो पार्ट है वो भी पढ़ने की कोशिश करेंगे कि कितने भाग में इसको विभाजित किया जाता है। साथ ही साथ लास्ट नेक्स्ट क्लास में हम लोग कोशिश करेंगे कि ज्वालामुखियों का भी जो वैश्विक वितरण है उसको जानने की कोशिश करके इस वाले जो चैप्टर को वो खत्म करने की कोशिश करेंगे। आपको तब तक क्या करना है, आपको नोट्स बनाने हैं, आपको चीज़ें रिवाइज करनी है। साथ ही साथ जो पिछले साल जो सवाल आए हैं UPSC सीएसई मुख्य परीक्षा में, प्रारंभिक परीक्षा में, वो देखने हैं, खुद देखने हैं और खुद से सॉल्व भी करने हैं। चलिए फिर कल मिलते हैं केंद्रीय विस्फोटक ज्वालामुखी के साथ, उनके बहुत सारे पार्ट्स के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। साथ ही साथ इस जो क्लास की पीपीटी है वो आपको कहाँ मिल जाएगी, वो मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, मुकुल भारद्वाज ज्योग्राफी नाम से। मिलते हैं कल इसी समय आप सबके साथ, और कोशिश कीजिए कीजिए कि जो सेशन होता है इसको आप सब लोगों तक क्या कर दें, शेयर कर दें। थैंक यू वेरी मच, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.